दोस्तों आपका मेरे चैनल पे स्वागत है आज इस वीडियो में मैं टेक फायर बुलेट M31 प्रो टू नेग बैंड का फुल कंपारिशन रिव्यू करूंगा Aroma NB119 Pro Believe के साथ और आपको बताओंगा इन दोनों मैं से कौनसा ऐरफोन पर्चेस करना चाहिए काफी छोटा वीडियो होगा Directly मैं बताओंगा कि कौनसा बढ़िया है आपको ज़्यादा टाइम भी आपका वेश नहीं होगा जिसमें आप फटा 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 डिसीशन ले सकते हो कौनसा ऐरफोन आपको खरीदना है कौनसा सही है पर मैं अपनी ओपिनिन बताओंगा कि मैं किसके साथ जाना पसंद करूंगा तो उसके जरीए आप भी पता कर सकते कि कौनसा चीज कितना मुझे अच्छा लगा है वही सबसे फिर आप भी सज़ेक्ट कर सकते हो सबसे पहले बात करते है इस एरफोन की साउंड कॉलिटी तो बेसिकली टेक फायर बुलेट एक ऐसा एरफोन है जिसके अंदर मोस्ली बहुत सारे लोग का कंप्लेंट से आई है कि साउंड कॉलिटी इतना बढ़िया इसमें नहीं मिल रहा है तो अभी यह मुझे तो नहीं प्रोबिलिफ है और अगर बेस की बात करो तो एवी डिप बेस डेफिनितले बट उतنا नहीं है कॉलिंग की बात करेंगे तो भाई कॉलिंग एकस्पेरियंस अपका जो आप बात करोगे तो उसमें भी आपको प्राबलम नहीं आती है sound में आपको किसी बी ढार का आपको है बैटरी बैकप की तो Techfire Bullet M31 Pro 2 आपको 20 hours of battery देता है जो कि एक गंटे में चार्ज हो जाएगा और Aroma Pro belief आपको 48 hour का battery बैकप देता है जो कि 1.5 गंटे में चार्ज होगा तो इस हिसाब से कौन सा ज़्यादा आपको value for money है या आपको देख सकते हो Aroma Pro belief एक value for money device है अगर आप compare करोगे Techfire Bullet M31 Pro से तो basically यही है एक review तो आपको अगर आप मुझे पूछोगे कि Aroma Pro belief और Techfire में मैं किसके साथ जाना चाहूँगा तो मैं Aroma Pro belief के साथ जाना चाहूँगा बाकि आप जो है आपके इसाप से जो चीज आपको सही लगती है वो देखके आप जा सकते हो basically मैं build quality के बाहरे में नहीं बता था because build quality भी कुछ लोग के लिए matter करता है look wise अगर मैं बोलू तो Techfire दिखने में थोड़ा अच्छा लगता है और जो आरोमा प्रो बिलिफ एक basic जैसा एरफोन जैसा है तो कुछ खास डिजाइन इतना नहीं है